नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल पर। मैं हूं डॉक्टर अनमोल कुमार। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं कि how to select potencies and which potency should be taken at which time and how many times. दोस्तों, यहाँ पर हम चर्चा करेंगे कि होम्योपैथी दवा जो हम लेते हैं, मुख्य रूप से सिलेक्शन की जो बात आती है वो टोटलिटी ऑफ सिम्टम्स पर हमारे पूर्ण लक्षण का जब हम अध्ययन करते हैं उसके उपरांत ही हम दवाई की पोटेंसी और दवा का सिलेक्शन करते हैं। और दोस्तों, मुख्य रूप से जो आज मैं बात करूंगा वो कि हम पोटेंसी का सिलेक्शन कैसे करेंगे, हम पोटेंसी को किस तरह से यूज करेंगे और किसी भी पोटेंसी का जब हम यूज कर रहे हैं तो उसको कितनी बार हमें लेना है। दोस्तों, कई रोगी ऐसे हैं, कई जो हमारे यूट्यूबर्स यूट्यूब पर जो हमारे कमेंट्स आते हैं दोस्तों, उनका ये कहना रहता है कि सर मैं इस पोटेंसी को कैसे यूज करूं, दवा का कैसे यूज करूं। मैं आज उसी के बारे में उन सारी बातों को आज मैं आपके सामने में बताऊंगा। दोस्तों, मुख्य रूप से जो होम्योपैथी में पोटेंसी होती है वो तीन तरह की होती है, लेकिन जो मुख्यतः यूज किए जाते हैं वो डेसिमल पोटेंसी होती है और दोस्तों सेंटिसिमल पोटेंसी होती है। डेसिमल पोटेंसी जिसे हम लोग एक्स में जैसे सिक्स एक्स अगर लिखा हुआ है तो दोस्तों वहाँ पर ये डेसिमल पोटेंसी है। डेसिमल पोटेंसी को आप अगर समझना चाहें तो इस तरह से समझें कि डेसिमल पोटेंसी में वन ड्रॉप जो होता है, एक बूंद मदर टिंचर का होता है और नाइन नौ बूंद जो होता है वो अल्कोहल का होता है या फिर डिस्टिल वाटर का होता है। दोस्तों, तो ये जो one drop of mother tincture and nine drops of alcohol, जो एक्स्ट्रा न्यूट्रल अल्कोहल होते हैं ई एन ए, उसका दोस्तों जब मिश्रण होता है और उसे जब सेक किया जाता है जिसे सक्सेशन कहते हैं, वहाँ पर ये बनता है वन एक्स। और अगर हम सिक्स एक्स की बात करते हैं तो यह काम सक्सेशन की जो यह सेकिंग का जो क्रिया होता है ये छः बार होता है, उसे ही हम लोग सिक्स एक्स कहते हैं। और दोस्तों अगली पोटेंसी जो है वो है सेंटिसिमल पोटेंसी, जो मुख्यतः यूज किए जाते हैं सभी होम्योपैथ के द्वारा। जैसे हम लोग कहते हैं कि सिक्स सी, तो ये सेंटिसिमल पोटेंसी हुआ। कहने का तात्पर्य यह है कि यहाँ पर एक ड्रॉप सेंटिसिमल पोटेंसी जो होगी, one drop of mother tincture, एक बूंद मदर टिंचर का और निन्यानवे बूंद जो है उसमें डिस्टिल वाटर चाहे एक्स्ट्रा न्यूट्रल अल्कोहल होगा। इस तरह से अगर हम बात करते हैं कि थर्टी सी पोटेंसी है तो दोस्तों आपको ये समझना चाहिए कि ये सेंटिसिमल पोटेंसी है जो मुख्य रूप से यूज किया जाता है। दोस्तों एक है एल एम पोटेंसी जो पचास हज़ार का पोटेंसी होता है उसे हम लोग बाद में चर्चा करेंगे। मुख्य रूप से यहाँ पर जो पोटेंसी है दोस्तों ये यही था और हम इसको कैसे यूज करेंगे। दोस्तों दो तरह की दवाइयाँ होम्योपैथी में होती है, एक लोअर पोटेंसी और एक हायर पोटेंसी। जो सिक्स सी है, जो थर्टी सी है दोस्तों, थ्री एक्स है, सिक्स एक्स है, ये सारी दवाइयाँ जो हैं वो लोअर पोटेंसीज में काउंट किए जाते हैं। और दोस्तों two hundred C, one M, ten M, C M, ये सारी दवाइयाँ हायर पोटेंसी, हाई पोटेंसी में काउंट किया जाता है। तो मुख्य रूप से कई डॉक्टरों का जो कहना है, जो प्रिस्क्रिप्शन का दोस्तों स्टाइल होता है सबका, उनका अनुभव पर ये बहुत तरह से बेस्ड होता है। और जहाँ पर श्योरिटी ऑफ सिम्टम्स होता है, क्लैरिटी ऑफ सिम्टम्स होता है, आप जब जान रहे हैं, आप पूर्णतया यह जान रहे हैं, कई दफ़ा आप अपने एक्सपीरियंस के थ्रू इस बात को जान चुके हैं कि फलाना जो सिम्टम्स है इसमें फलाना दवा दी जाएगी, तो वहाँ पर आप दोस्तों अगर हायर पोटेंसी में भी देते हैं तो बहुत लाभ होता है। लेकिन मुख्य रूप से जो एक्यूट केस होते हैं डिजीज़ का, उसमें दोस्तों हम लोग सिक्स सी, थर्टी सी में ही दवा का प्रयोग करते हैं। और दोस्तों सिक्स सी और थर्टी सी को आप पाँच पाँच बूंद तीन बार ले सकते हैं दिन भर में। और दोस्तों एक्यूट केसेस में कई दफ़ा जहाँ पर क्लैरिटी ऑफ सिम्टम्स होता है वहाँ पर आप हायर पोटेंसी में भी दवा का प्रयोग कर सकते हैं। और दोस्तों उसे आप रिपीट ना करें। जब आप हायर पोटेंसी में दवा ले रहे हैं तो आप उस दवा का एक्शन को देखें एक दिन दो दिन, तभी आपको समझ में आएगा। कई दफ़ा हायर पोटेंसीज के दवाइयों का रिपीटेशन हो जाने के कारण एग्रेवेशन देखने को मिलता है, रोग वृद्धि देखने को मिलता है। इसलिए ये भी एक बात दिमाग में रखने की है। और दोस्तों दूसरी बात है कि जब आप 200 पोटेंसी ले रहे हैं तो उसे आप पाँच बूंद सुबह पाँच बूंद शाम ले सकते हैं, जो मैं अक्सर अपने वीडियो में कहता हूँ। लेकिन यहाँ पर एक बात है, लोग पूछते हैं कि खाना खाने के बाद या खाना खाने के पहले। दोस्तों आप थर्टी सी, टू हंड्रेड सी तक की जो दवा है वो आप खाली पेट में ले सकते हैं। और खाली पेट लेने से यह होता है, हम कई दफ़ा कहते हैं कि आप भोजन से पहले दवा को लें। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखते क्या हैं कि भोजन से पहले अगर आप दवा ले रहे हैं, खाली पेट ले रहे हैं, आपके मुंह में किसी तरह का सेंटेड चीज़ नहीं है, जैसे गुटखा उटका या फिर आप ब्लैक कॉफ़ी ना पिएं, जिसके गंध से दोस्तों होम्योपैथी दवा का जो ताकत होता है वो थोड़ा कम जाता है। तो वहाँ पर आप ये बात ज़रूर ध्यान में दें। और आप इसे खाली पेट लेंगे तो इसका एब्जॉर्प्शन ज़्यादा तेज़ी से होता है, बॉडी उस चीज़ को, दवा को तेज़ी से एब्जॉर्ब करता है और उसका एक्शन आपको तेज़ी से देखने को मिलता है। तो मुख्य रूप से यहाँ पर आप जब दवाइयाँ ले रही हैं, ले रहे हैं होम्योपैथी की, तो आप भोजन के एक घंटा पूर्व लें। अगर आपने भोजन कर लिया है, दवाई लेना आप भूल गए हैं, तो दोस्तों आप भोजन के आधा घंटा के बाद भी दवा का सेवन कर सकते हैं। तो यही दवा लेने का जो है ये तरीका है। और एक दोस्तों है मदर टिंचर। मदर टिंचर दोस्तों जो क्यू पोटेंसी है वो दोस्तों आपको हमेशा खाना खाने के बाद लेना चाहिए। वो 20 बूंद आप जो दवा जिस तरह की होती है आप 10 बूंद से उसका शुरुआत कर सकते हैं और उसे हमेशा पानी में मिला के लें। दोस्तों thirty C, six C, two hundred potency, one M potency आप अपने डायरेक्टली जीभ पर ले सकते हैं और मदर टिंचर को हमेशा पानी में मिला कर लेना चाहिए। इससे क्या होगा कि इरिटेशन नहीं होगा, उसमें अल्कोहल की मात्रा होती है, दवा होता है, तो दोस्तों इसे हमेशा पानी में मिला के लेने से अच्छा रहता है, यह आपको किसी तरह का तकलीफ नहीं देगा। दोस्तों यहाँ पर मदर टिंचर को आप जब भी लें, खाना खाने के पंद्रह से आधा घंटा, पंद्रह मिनट से आधा घंटा के बाद ही इसका सेवन करें। इसका नियमित सेवन आप ज़रूर करें ताकि आपको लाभ दिखेगा। दोस्तों मदर टिंचर को आप दस-दस बूंद तीन बार चार चम्मच पानी में मिला के खाना खाने के आधा घंटा के बाद ले सकते हैं। तो इस तरह से आप होम्योपैथी दवाओं का सेवन करें, पोटेंसी का आप इसी तरह से सेवन करें। और दोस्तों यहाँ पर एक बात और मैं बताना चाहूँगा कि जब भी आप होम्योपैथी दवा का सेवन करते हैं तो आप दोस्तों खटाई का सेवन न करें, आप गुटखा न खाएं, आप वैसे सुगंधित चीज़ न खाएं जो आपके दवा को नुकसान करे या दवा के पावर को कम कर दे। इस तरह का आपको ध्यान में रखना होगा। और दोस्तों होम्योपैथी दवा का जब भी आप सेवन करते हैं, जहाँ पर आपको क्लैरिटी ऑफ सिम्टम्स दिखता है, एक्यूट केसेस में आप खुद सेल्फ मेडिकेशन जब करते हैं तो कई दफ़ा आपको लाभ नहीं दिखता है। उसका कारण यह होता है कि दोस्तों कंप्लायंस होता है कि इस रोगी को हमने दवा दी तो यह होम्योपैथिक दवा इस रोगी पर किस तरह से इफेक्ट करता है। ये सेंसिटिविटी ऑफ पेशेंट पे भी डिपेंड करता है कि पेशेंट किस तरह से उस दवा के प्रति उसका बॉडी जो है किस तरह से रिएक्ट करता है। दोस्तों यहाँ पर age of patients and vital force, vital force पर भी डिपेंड करता है कई दफ़ा। यह दोस्तों स्ट्रेंथ ऑफ वाइटल फोर्स पे भी डिपेंड करता है कि आपको वह दवा कितना लाभ पहुंचाता है। तो दोस्तों इस तरह से कई सारी बातें हैं जिसके कारण आप कई दफ़ा बढ़िया से बढ़िया दवा ले रहे हैं, सही डोज भी ले रहे हैं, लेकिन आपको लाभ नहीं दिखता है। तो दोस्तों आशा करता हूं कि मैंने आपको कुछ बताने की कोशिश की पोटेंसी के सिलेक्शन के बारे में और पोटेंसी लेने का तरीका, दवा लेने का, होम्योपैथी दवा लेने की का जो सही तरीका है वो बताया मैंने आपको। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Please like and share my video and subscribe my channel. Thank you.